नमस्कार किसान सातियों आप सभी का एडवांस किसान चैनल पर हार्दिक स्वागत है आज मैं आपको पाइनियर बीज का रिव्यू बताना चाहता हूं कि किसानों को हमें बीज खरीदते वक्त क्या-क्या सावधानी रखनी चाहिए और किस तरह से हमें इस ब्रांड का विसले किसानी एर है हमारे पास चीएंसी एम नबड़ और इसमें आपको जो देखने वाली जो चीजे हैं वो देखनी है आपको कि सबसे पहले तो इसका लोट नमबर और यह कब यह पैकेजिंग हुई कब यह बना कब तक यह वैलिड है ठीक है तो यह डेड़ किलो वाली थेली है है हमारे पास ठीक है और इसमें आपको सबसे पहले देखना है कि लोट नमबर तो आपको लोट नमबर दिख रहा होगा यहां और यही लोट नमबर आप पन्नी को इस पाउच को पूरे को अगर उपर करोगे तो इस तरह से करने पर आपको एक लोट नमबर यहां दिखेग और यहां पर आगर आप देखोगे तो KP23S0380 दूसरा आपको क्या करना है आपके किसी भी मोबैल Android मोबैल होना चीए आपके पास उसमें आपको Farmer Connect नाम का एक एप आता है उस एप को Play Store से जाकर आप डाउनलोड कर लेना और वहां जाकर आप इस एप को यहां से इस स्कैन को स्कैनर करोगे तो आपको इस पे Verified का चिन अगर आ जाए तो ही आपको यह चीज खरीदनी है अन्य था आपको इस चीज को नहीं खरीदनी तीसरा आपको क्या करना है कि जो इस पर ये एक चम्कीली पन्नी है और इस पर अगर आप गोर से देखोगे तो आपको पाइनियर दिखा मिलेगा कहीं न भी पाइनियर पाइनियर से इस पर डॉटेट से लिखा हुआ होगा दूसरा आपको क्या करना है इसको अंगुली से स्क्रेच करना है जोर जोर से अगर जोर जोर से स्क्रेश करने पर अगर ये डिफीट हो जाए थोड़ा बहुत इसमें अंतर आ जाए इस चमकिली पनी पर तो वो आपको माल नहीं करीबना है वो आपका बीज गलत भी हो सकता है अगर ये सेम इस्तितिस्की रहती है तो वो बीज आप आराम से खरीद सकते हैं ठीक है किसान भाईयो इसके अलावा आपको क्या करना है कि मैं और क्या करूँ तो आपको एक प्लास्टिक का ये जितना आपको ये ये कलरफुल जो पार्ट आपको दिख रहा है इतना बड़ा आपको क्या करना है एक प्लास्टिक का एक आपको एक चोको टाइप का एक टुकडा लेना है और उसको उपर आप जैसे रखोगे तो आपको उस टुकडे को उपर पाइनियर लिखा दिखा मिलेगा आपको इस लेबल पर इस लेबल पर आपको क्या लिखेगा पाइनियर ही गलत बीज के चक्कर में ना पड़े और सही बीज ही आप खरीदे इन इन सावधानियों को आप रखते हुए इस बीज को खरीद सकते हैं धन्यवाद किसान साथियों जैहिन जैकिसान